दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में whatsapp पर आपको ब्लू टिक नहीं आता है, फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे whatsapp ओपन करके आपको दिखाते हैं। अगर आप किसी को मैसेज भेजते हैं और आपको यहाँ वो देख भी लेता है लेकिन आपको यहाँ पे ब्लू टिक नहीं दिखता है, तो आप इसको कैसे सही करेंगे ताकि आपको ब्लू टिक दिखने लगे। इसके लिए आपको करना क्या होगा, आप यहाँ से बैक कर लीजिए। whatsapp पर आपको साइड में थ्री लाइनिंग्स दिखेंगी, थ्री डॉट्स, आप इस पर क्लिक करिए। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपको एक ऑप्शन दिखेगा सेटिंग्स का, आप सेटिंग्स पर क्लिक करिए और सेटिंग्स में चले जाइए। सेटिंग्स में जब आप जाएंगे तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा अकाउंट का, आप इस पर क्लिक करिए और इस पर क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन दिखेगा प्राइवेसी का, आप इस पर क्लिक करिए। जब आप प्राइवेसी पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा रीड रिसिप्ट्स का। हो सकता है गलती से आपसे ये ऑफ हो गया हो, तो आपको करना क्या है, सिंपली इस पर क्लिक करके इसको ऑन कर देना है और जब आप इसको ऑन कर देंगे तो आपके में ब्लू टिक दिखने लगेगा। लेकिन जिस भी बंदे को आप मैसेज भेज रहे हैं, अगर उसने अपनी प्राइवेसी में रीड रिसिप्ट्स को बंद कर रखा होगा तो आपको उसकी जो है ब्लू टिक नहीं दिखेंगे। लेकिन जिन्होंने ये बंद नहीं कर रखा होगा प्राइवेसी में अपने whatsapp की सेटिंग में, तो उनका ब्लू टिक जो है आपको दिखेगा। मतलब जब आप उनको मैसेज भेजेंगे, वो रिसीव करेंगे तो आपको इस टाइप से ब्लू टिक दिखेगा। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस। ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए मैं मिलता हूं आपसे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।